नमस्कार and welcome to Curiously Education. दोस्तों आज फर्स्ट सितंबर 2022 है। Welcome to editorial and article analysis. आज हमारे टेबल पर हैं तीन इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स। कल गणेश चतुर्थी थी और मैंने एक बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो भी लॉन्च किया था कि गणेश भगवान जो हैं उनके अंदर कौन सी ऐसी एट क्वालिटीज हैं जो हम हमारे जीवन में उतार सकते हैं। तो कल गणेश चतुर्थी होने की वजह से आ, कल छुट्टी थी, right of this editorial and article analysis. और आज बहुत सारे न्यूज़पेपर्स जो हैं वो पब्लिश नहीं हुए। For example the Hindu newspaper जो है वो पब्लिश नहीं हुआ है। तो कल का जो the Hindu newspaper है उसका ये आर्टिकल है फ्लड्स एंड फोज, तो ये इंटरेस्टिंग है। फिर ट्रिब्यून का एक आर्टिकल है फर्स्ट सितंबर 2022 के एडिटोरियल एंड आर्टिकल analysis में मैं Prashant Mavani आप सभी का बहुत बहुत हार्दिक रूप से स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हमारे टेबल पर है तीन इंटरेस्टिंग टॉपिक्स। आप सोच रहे होंगे कि हर रोज सर मिनिमम पांच होते हैं, आज तीन क्यों? दोस्तों गणेश चतुर्थी की छुट्टी थी तो बहुत सारे न्यूज़पेपर्स जो हैं वो पब्लिश नहीं हुए हैं और जो पब्लिश हुए हैं उनके आर्टिकल्स मैंने देखे तो उनके टॉप थ्री आर्टिकल्स मैं आपके लिए लेकर आया हूँ। फ्लड्स एंड फोज द हिंदू का ये आर्टिकल है। बाय the way आज हिंदू पब्लिश नहीं हुआ है, कल का जो हिंदू है तो इस कल के न्यूज़पेपर का ये आर्टिकल है। मेकिंग इंडिया कॉम्पिटिटिव ये इकोनॉमी के साथ जुड़ा हुआ आर्टिकल है एंड लेवल प्लेइंग फील्ड ये एजुकेशन के साथ जुड़ा हुआ आर्टिकल है। तो let's talk about floods and foes, the Hindu का ये इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। अनफॉर्चुनेटली बहुत ही दुखद बात है ये कि पाकिस्तान में एक बहुत बड़ी बाढ़ आ गई और हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी साहब ने ट्वीट करके दुख व्यक्त किया है, कॉन्डोलेंसेस जो हैं वो हमने एक्सप्रेस किया है। जब प्राइम मिनिस्टर करते हैं that means हमारे देश ने किया है। थर्टी थ्री मिलियन लोग पाकिस्तान में अफेक्ट हुए हैं। कितना होता है थर्टी थ्री मिलियन? थर्टी थ्री मिलियन का मतलब होता है दोस्तों तीन करोड़ तीस लाख लोग पाकिस्तान में फ्लड की वजह से अफेक्ट हुए हैं और 1100 से भी ज्यादा लोग जो हैं उनकी मृत्यु हुई है, which is very very unfortunate. अभी पता है पाकिस्तान की सिचुएशन क्या है? One third of the country is under water. One third यानी कि आप समझ लीजिए thirty three point three three percent Pakistan जो है ये पानी के नीचे है, पानी की वजह से प्रभावित हुआ है। टोटल जो एक एस्टिमेट आ रहा है कि कितना नुकसान होगा या फिर हुआ है, ये घरों की बात है, रोड्स की बात है, इंफ्रास्ट्रक्चर की बात है, तो 10 बिलियन डॉलर का डैमेज जो है वो एस्टिमेट किया जा रहा है और इससे भी ज़्यादा डैमेज जो है वो शायद हो।
Now ten billion dollar is a big amount for Pakistan. हमने देखा है पिछले कई uh, सालों से पाकिस्तान जो है वो इकोनॉमिकली फाइनेंशियली स्ट्रगल कर रहा है और ऊपर से इस प्रकार का डैमेज जो है तो पाकिस्तान की हालत जो है वो और ज़्यादा ख़राब होगी, which is again very very unfortunate. किसी भी देश के लिए ये अच्छी बात बिल्कुल नहीं है। मैंने बार बार एक चीज़ बताई है कि पानी के साथ जुड़े हुए जो डिजास्टर्स हैं ना, उनकी एक सेकंड इनिंग होती है। फर्स्ट इनिंग क्या है कि ये बाढ़ आई और इसकी वजह से लोगों की मृत्यु हुई, लोग बेघर हो गए, ये प्रॉपर्टी का डैमेज, ये सारी चीज़ें हुई। सेकंड इनिंग जो है ये डिजीज़ के साथ जुड़ी हुई है, वाटर बोर्न डिजीजेस होंगे, राइट। तो बहुत सारे लोग बीमार पड़ेंगे, बच्चे बीमार पड़ेंगे और वो जो कॉस्ट होगा और वो जो लोगों को नुकसान होगा ये भी काफ़ी सीवियर होगा, ये भी काफ़ी दर्द you know दुखद होगा। इसी के साथ साथ जो फसल है, स्टैंडिंग क्रॉप जो है, ये अफेक्ट हुआ है। अब फसल बर्बाद होगी तो क्या होगा, फूड की शॉर्टेज होगी, क्योंकि डिमांड एंड सप्लाई की जो एक चीज़ होती है इकोनॉमी में, वो उसका जो लॉ है वो तो अप्लाई होगा ही कि अगर कम चावल पैदा होंगे, कम गेहूं पैदा होंगे और उतने ही लोग खाने वाले हैं तो फिर सप्लाई कम है तो चीज़ों की प्राइस इंक्रीज होगी। ऊपर से एक लोगों के घर चले गए हैं, राइट, चीज़ें बर्बाद हो चुकी है और अब इन्फ्लेशन का ख़तरा। तो ये सारी चीज़ें एक देश के लिए बहुत ही डेंजरस होती है, राइट, इकोनॉमिकली एज वेल और सोसाइटी वाइज भी ये बहुत ही चैलेंजिंग सिचुएशन है। तो ये हो गई पाकिस्तान की एक ब्रीफ कुंडली कि अभी क्या चल रहा है उसका, राइट। अब दोस्तों डेंजरस बात यह है कि ये फ्लड्स जो हैं, ये बाढ़ जो हैं, उसके बारे में कहा जाता है कि क्लाइमेट चेंज की वजह से ये बाढ़ जो है ये आई है और ये पूरे दक्षिण एशिया के लिए चिंता का विषय है। दक्षिण एशिया में सारे के सारे सार्क के जो मेंबर्स हैं वो आते हैं। सार्क यानी कि South Asian Association of Regional Cooperation. कौन कौन से देश हैं, मैं यहां पर नाम लिख दे रहा हूं। अफगानिस्तान, पाकिस्तान, इंडिया। में चाहता तो यहां पर मैप भी ऐड कर सकता, लेकिन I don't want to do that. मैंने कई बार मैप दिखाया है, आप खुद मैप निकालिए और देखिए। ओके, तो तीन देश ये हो गए। Fourth is Nepal, Bhutan, Sri Lanka विदेश यानी कि बांग्लादेश, राइट। तो I am writing here this B apostrophe Bangladesh, right, and then we have Maldives. तो ये हो गए सार्क के आठ देश। सार्क जो है, we are talking about South Asia, right, S A, दक्षिण एशिया के देशों के लिए चिंता का विषय है। और दक्षिण एशिया में एक और देश है, वो है हमारा देश भारत, राइट। तो ये आठ देशों में भारत भी है। तो हमारे लिए भी ये चिंता का विषय है क्योंकि दक्षिण एशिया के बारे में ये कहा जाता है कि ग्लोबल वार्मिंग की वजह से दुनिया में सबसे प्रभावित इलाकों में से एक इलाका जो है, एक एरिया जो है, दैट इज दक्षिण एशिया। क्लाइमेट चेंज की इंपैक्ट पाकिस्तान पर हो गई, हमारे पर भी हो रही है, लेकिन अभी जो बाढ़ आई है, it's a wake up call. United Nations secretary general Antonio Guterres साहब ने ग्लोबल अपील की है कि सभी देशों को आगे आकर पाकिस्तान की मदद करनी चाहिए। यूके, फ्रांस और बहुत सारे देश जो हैं उन्होंने पाकिस्तान की मदद करना जो है वो स्टार्ट कर दिया है। अच्छी बात है। पाकिस्तान के फाइनेंस मिनिस्टर जो हैं मिफ्ताह इस्माइल, उन्होंने कहा है जम्मू एंड कश्मीर में जो रीऑर्गेनाइजेशन हुआ 2019 में, यानी कि आर्टिकल 370 को जो भारत सरकार ने हटाया, तो उसके बाद ट्रेड बैन लगा दिया है पाकिस्तान ने भारत पर, यानी कि भारत से कोई भी चीज़ जो है वो पाकिस्तान नहीं खरीदेगा। फिर कोविड के समय में कोविड की दवाई जो है वो अलाउड थी और अफगानिस्तान के लिए जो सामान जाता है वो अलाउड है, लेकिन पाकिस्तान में यूज़ करने के लिए जो पहले चीज़ें आती थी ये सारी चीज़ें जो है वो अब पाकिस्तान नहीं मंगवा रहा है सिंस 2019। तो अब ये जो बैन है उसको लिफ्ट करने का प्रपोजल आ रहा है कि ये बैन जो है उसको हटा दिया जाए ताकि भारत से कुछ वेजिटेबल्स मंगवाए जा सके और एसेंशियल कमोडिटीज़ जो खाने पीने की चीज़ें हैं और दूसरे दवाई एक्सेट्रा, कंबल जो भी चीज़ें हैं, तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो भारत से इंपोर्ट कर सके पाकिस्तान। अफगानिस्तान से तो कुछ ऐसी चीज़ें इंपोर्ट नहीं कर पाएगा, तो भारत जो है वो बेस्ट ऑप्शन है। ऑफकोर्स चाइना काफ़ी मदद करेगा, लेकिन भारत भी मुझे लगता है मदद करेगा, मदद करने के लिए तैयार रहेगा भारत, राइट। और भारत को मदद करनी ही चाहिए क्योंकि देखिए जब भी नेपाल में कुछ हुआ, नेपाल में अर्थक्वेक आ गया था, श्रीलंका में अभी इकोनॉमिकल सिचुएशन, मालदीव्स में इश्यूज हो गए, अफगानिस्तान में कुछ हुआ, तो भारत जो है, भारत यू नो इस बात पर गर्व उठाता है कि फर्स्ट रिस्पॉन्डर हैं हम। अगर हमारे पड़ोस में कुछ होता है तो भारत पहला ऐसा देश है जो मदद के लिए पहुंच जाता है। लेकिन अगर हम पाकिस्तान की मदद नहीं करेंगे तो सबसे पहले तो ये जो फर्स्ट रिस्पॉन्डर का टैग है वो भी हम एज ए प्राउडली ये टैग जो है इसको कह नहीं पाएंगे, हिचकिचाएंगे ये बात कहने से पहले। दूसरी चीज, कि पाकिस्तान में चलो पॉलिटिकली और आर्मी वाइज कुछ भी कल चल रहा हो, लेकिन वहाँ के लोग भी तो इंसान ही हैं। वहाँ के लोग जो हैं वो भी हमारे देश के लोगों की तरह ही अच्छे लोग हैं। पॉलिटिक्स की बात मैं नहीं कर रहा हूँ, ऐसा भी नहीं है कि पाकिस्तान के सारे पॉलिटिशियन जो हैं वो एंटी इंडिया है। I am not saying that, right. To be honest मुझे पता भी नहीं है कि कितने एंटी इंडिया, कितने प्रो इंडिया है, कितने प्रो पाकिस्तान है, कितने कौन है, राइट। पाकिस्तान के पॉलिटिक्स के बारे में I don't have that much in depth knowledge, तो मैं कुछ नहीं कह सकता। लेकिन I know about the people, मैं बहुत सारे ऐसे लोगों को जानता हूँ, they are from Pakistan, right. अभी तो चलो डे टू डे उठना बैठना नहीं है because I live in India, लेकिन एक वक्त था जब when I used to live in UK, तो वहाँ पर मैं बहुत सारे ऐसे पाकिस्तानी लोगों को मिला और आज भी फेसबुक में वो मेरे दोस्त हैं, right. We used to eat together, बहुत सारी चीज़ों के बारे में डिस्कशन होती थी। uh, तो I know कि वो लोग भी हमारे मीन्स एक ही देश के लोग हैं, तो सारे के सारे लोग बुरे हैं ऐसा नहीं है। And this is not about कि उन्होंने क्या किया था, इतने युद्ध हो गए। हर एक क्राइसिस जो है वो अपॉर्चुनिटी होती है, तो भारत के लिए ये एक अपॉर्चुनिटी है। क्या पता इससे भारत और पाकिस्तान के रिलेशनशिप में एक एक नया मोड़ आ जाए और दोनों देशों के बीच में रिलेशनशिप जो है, बातचीत एटलीस्ट स्टार्ट हो जाए और रिलेशनशिप जो है वो नॉर्मल हो जाए। ऑफकोर्स पिछले लगभग एक दशक से हमारी यही एक डिमांड रही है, भारत की डिमांड जो है ये काफ़ी लेजिट है। इसमें मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि ऐसी डिमांड हमारी नहीं होनी चाहिए। हमारी डिमांड यही है कि दो चीज़ें एक साथ नहीं हो सकती, टॉक और टेररिज्म। अगर आप टेररिज्म के क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म के अटैक हमारे पर होते रहेंगे तो हम बातचीत करने के लिए तैयार नहीं है। अगर आपको बातचीत करनी है तो ये क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म जो है इसको बंद करना पड़ेगा। तो दोनों में से कोई एक सिलेक्ट कीजिए। भारत ने ये क्लियरली बता दिया है और पाकिस्तान जो है वो बार बार मीन्स वहाँ के पॉलिटिशियंस और ये सारी चीज़ें वो मानने के लिए तैयार ही नहीं है कि हम ये कर रहे हैं, कि हम इन द सेंस कि वहाँ पर उनके देश के आर्मी के कुछ लोग और एडमिनिस्ट्रेशन के कुछ लोग जो हैं वो क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म अटैक्स हम पर करवाते रहते हैं, इन्फिल्ट्रेटर्स करवाए, वो इनफैक्ट वहाँ पर ये स्टोरी चलाते हैं कि भारत ये सारी चीज़ें कर रहा है and things like that. Okay, तो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी और पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ जो हैं सितंबर इसी महीने में एससीओ की जो समिट है उज़्बेकिस्तान में, वहां पर दोनों लीडर्स ट्रैवल करेंगे, वहां पर जाएंगे और क्या पता क्या पता शायद एक मीटिंग भी हो जाए, एक हैंडशेक हो जाए, कोई ब्रीफ बायलैटरल डिस्कशन हो जाए। अगर ऐसा कुछ हो जाता है और पाकिस्तान की मदद करके अगर हम ऐसी डिस्कशन और टॉक्स स्टार्ट कर सकते हैं, बशर्त है कि पाकिस्तान टेररिज्म पर कंट्रोल रखें या फिर इसको बंद कर दे, right, terrorism cross border terrorism ना हो एटलीस्ट, तो चीज़ें जो हैं वो इम्प्रूव हो सकती है। अब देखते हैं आगे इसमें क्या होता है। Hope things are clear to you. Making India competitive, Tribune का एक इंटरेस्टिंग आर्टिकल है। एक नई चीज रिलीज की है, राइट, इसको कहते हैं competitiveness road map for India at hundred.
मैंने आपको बताया था ना 2047 के बारे में कि एक ऐसे लिखिए, कुछ पॉइंट्स लिखते जाइए, सोचिए कि देश हमारा कैसा होगा। अब देखिए कैसे धड़ाधड़ ये सारी चीज़ें जो हैं वो हमें देखने को मिल रही है। तो 100 साल जब हमारे हो जाएंगे आज़ादी के, अभी तो 75 इयर्स हमने सेलिब्रेट किया है, तो 2047 में हमारा देश जो है वो कैसा होगा। Competitiveness road map for India at 100 ये लॉन्च किया है EAC, right, EAC prime minister and institute for competitiveness, इन दोनों ने मिलकर इस चीज को लॉन्च किया है। India can become an upper middle income country by 2047 if it manages to achieve a sustained growth rate of 7 to 7.5% for next 25 years. Bharat जो है ये अपर मिडिल इनकम कंट्री के लिस्ट में आ सकता है बाय 2047 अगर आने वाले 25 सालों के लिए हम सस्टेनेबली 7 से लेकर 7.5% हमारा एनुअल ग्रोथ रेट रहे, एवरेज इतने निकले 25 सालों की कि हमने 7 से 7.5% ग्रोथ रेट किया है, जीडीपी में ग्रोथ हुआ है, तो हम इस कैटेगरी में आ सकते हैं। हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी साहब ने यह टारगेट दिया है कि ये लक्ष्य रखा है, गोल रखा है कि 2047 तक हम जो हैं वो एक डेवलप्ड देश जो है वो बन जाएं। भारत की इकोनॉमी जो है इसके बारे में फोरकास्ट ये किया गया है बाय इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के 7.4% से हमारा ग्रोथ होगा 2022-23 में, and this will make us world's fastest growing economies, right. दुनिया की दूसरी इकोनॉमीज की सिचुएशन देखिए, they are not doing that great, लेकिन हमारा देश जो है इस साल 7.4% से एक्सपांड करेगा, which is very very good. अब हमें क्या चाहिए, द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग हमारे देश के लिए वो है कि एक तो सस्टेनेबल ग्रोथ हो, इसी के साथ साथ इक्विटेबल ग्रोथ हो। सस्टेनेबल ग्रोथ यानी कि सतत विकास जो है वो होता रहे, हमारे देश का सतत ग्रोथ होता रहे। In fact let me be very clear, sustainable growth जो है ये क्वांटिटी के साथ जुड़ा हुआ है, ग्रोथ जो है वो क्वांटिटी के साथ जुड़ा हुआ है कि लेट्स से जो 7.5, लेट्स से 8%, राइट, तो आप इसको नाप पाएंगे कि 8% से सस्टेनेबली हर साल हम ऑन एन एवरेज ये ग्रोथ अचीव करें। और जो इक्विटेबल ग्रोथ है, equitable growth is more about के quantity, sorry quality, right. Equitable equity का मतलब है कि रिच और पुअर के बीच में जो गैप है ये गैप कम हो जाए। तो इसमें ऐसा नहीं है कि पैसे वाले लोग हैं उनको गरीब बना दीजिए तो गैप, नो, हमें गरीब लोगों को पैसे वाला बनाना है या फिर उनकी इनकम जो है उसको इंक्रीज करना है। तो ये ग्रोथ अभी हमारे देश में जो ग्रोथ अचीव हुआ पिछले कुछ दशकों में, तो उसमें क्या हुआ कि पैसे वाले लोग और ज़्यादा पैसे वाले हो गए और गरीब जो है वो और ज़्यादा गरीब हो गए, तो ये गैप बढ़ गया। ऐसा नहीं होना चाहिए, हर एक परिवार के लिए ये ग्रोथ जो है वो बेनिफिशियरी बेनिफिशियल होना चाहिए। This is the most important thing, equitable growth and sustainable growth. Rising inequality and lack of convergence across regions suggest that the growth has failed to translate into expected improvements in quality of life for many Indians. जो चीज़ मैंने अभी बताई वही है यहाँ पर कि इनइक्वालिटी की वजह से, राइट, और ग्रोथ जो है वो हर जगह पर इक्वली नहीं हो रहा है, इसकी वजह से बहुत सारे लोगों की क्वालिटी ऑफ लाइफ जो है वो आज भी उतनी ही पुअर है। अब देखिए ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में ग्लोबल रैंक कितना है, आउट ऑफ 189 कंट्री हमारे देश का रैंक है 131, तो हम थ्री डिजिट में रैंक है हमारा। और ये ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स जो है इसमें बहुत सारे इंपॉर्टेंट पैरामीटर्स जैसे कि एजुकेशन, लिटरेसी, हेल्थ, इन सारी चीज़ों को इसमें नापा जाता है, राइट। इसके पैरामीटर्स ये सारे हैं और ओवरऑल हमारा परफॉर्मेंस बहुत ही ख़राब है। तो सेवन परसेंट और एट परसेंट और ये सारी चीज़ें अगर आ जाए, हमारे पास इतना ग्रोथ है लेकिन ये इक्विटेबल नहीं है तो ये कोई काम का नहीं है। हमारा ओवरऑल इंडेक्स जो है उसमें ह्यूमन डेवलपमेंट वाइज और क्वालिटी वाइज जो है वो हम पीछे ही रहेंगे। Job creation and poverty alleviation ought to be the central elements of all policies and schemes. Job create करना और गरीबी को हटाना, ये सारी की सारी स्कीम्स और ये सारी चीज़ों की जो नीतियां हैं उनका एक कोर डेफिनेटली होता ही है। और देखिए आत्मनिर्भरता के बारे में मैंने इससे पहले भी कई बार फाइनेंशियल न्यूज़ analysis में एक्सप्लेनेशन दिया है, लेकिन यहाँ पर भी मैं देता दे देता हूँ कि डोमेस्टिक इंडस्ट्री को सपोर्ट करने का मतलब ऐसा बिल्कुल नहीं है कि फॉरेन की कंपनीज जो हैं उनको हम सपोर्ट नहीं करेंगे या फिर उनका विरोध करेंगे। नो, डोमेस्टिक इंडस्ट्री की मदद करना अच्छी बात है, लेकिन इसी के साथ साथ दुनिया भर का इन्वेस्टमेंट जो है, ट्रेड और इन्वेस्टमेंट हमारे देश की तरफ कैसे आए, कैसे हम एफडीआई को अट्रैक्ट कर सके, कैसे हम एफपीआई को अट्रैक्ट कर सके, right, ease of doing business, ये सारी चीजें जो हैं वो हमें करनी है for international investors, international businesses and domestic industry. ठीक है दोस्तों, अब बात करते हैं level playing field Times of India के बारे में। लेकिन एक इंपॉर्टेंट चीज, इस लेक्चर को देखना मत भूलिए पूरा। आज हम एंड में मैं आपको फाइनेंशियल न्यूज analysis और जो Current Affairs के वीडियोस हमने स्टार्ट किए थे उसके साथ जुड़ी हुई एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट शेयर करने वाला हूं। ठीक है, let's talk about this topic first, right, level playing field. UGC और एजुकेशन मिनिस्ट्री दोनों मिलकर फॉरेन यूनिवर्सिटीज के लिए कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस फाइनलाइज कर रही है। ऐसे रिपोर्ट आ रहे हैं कि अब फॉरेन यूनिवर्सिटीज जो है, जब ये रूल्स एंड रेगुलेशंस फाइनल हो जाएंगे और जब इसको अप्रूवल मिल जाएगा, सारी चीज़ें क्लियर हो जाएगी, तो उसके बाद मेन लक्ष्य यह है कि फॉरेन की यूनिवर्सिटीज जो हैं वो अपने कैंपसेस इंडिया में खोल सकती है। फॉर एग्जांपल ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी जो है तो वो लेट्स से एक अपनी ब्रांच जो है ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की इंडिया की ब्रांच खोल सकती है। Right, I am just giving you this rough example. इस प्रकार का प्लान जो है वो बनाया जा रहा है और खबर ये है कि ये जो प्लान है, इस प्लान में नियरली फुल फ्रीडम दिया जाएगा फॉरेन यूनिवर्सिटीज़ को कि वो अपना जो एकेडमिक कोर्स है उसका स्ट्रक्चर, उसका करिकुलम उनको जो बेस्ट लगता है उस हिसाब से डिजाइन कर पाएंगे, कस्टमाइज कर पाएंगे, उनको जो बेस्ट लगता है वो चीज़ कर पाएंगे। फैकल्टी को हायर करना, उनकी सैलरीज, ये सारी चीज़ें भी डिसाइड करने में उनको फुल फ्रीडम मिलेगी। और यहाँ तक कि स्टूडेंट्स कितनी फीस पे करेंगे, कौन कौन से कोर्सेज के लिए एक्सेट्रा, ये सारी चीज़ें भी डिसाइड करना जो है वो टोटली उन पर छोड़ा जाएगा। तो नियरली फुल फ्रीडम जो है वो फॉरेन यूनिवर्सिटीज को मिल सकता है अगर सरकार जो प्लान बना रही है यही प्लान बनाए तो। अब क्या यही फ्रीडम भारत की यूनिवर्सिटीज को मिल रहा है? The answer is no. इतना सारा फ्रीडम तो भारत की यूनिवर्सिटीज को नहीं मिलता है। भारत की यूनिवर्सिटीज जो हैं तो उनको अलग अलग एजेंसीज जैसे कि यूजीसी है, AICTE, NMC, BCI, राज्य सरकारों के रूल्स एंड रेगुलेशंस को फॉलो करना पड़ता है, राइट। ये सारे रूल्स जो हैं वो नए कोर्सेज के बारे में, स्टूडेंट के इनटेक को लेकर सैंक्शनिंग कितना है, एकेडमिक और एडमिनिस्ट्रेटिव ऑपरेशंस, ये सारी चीज़ों के रूल्स एंड ये सारे अलग अलग बॉडीज़ के रूल्स एंड रेगुलेशंस जो हैं वो इंडियन यूनिवर्सिटीज़ या फिर स्टेट यूनिवर्सिटीज़ पर लागू पड़ते हैं। If UGC wants to reform the system, apply the changes to all players. अगर जेन्युइनली यूजीसी जो है वो पूरी सिस्टम को, एजुकेशन सिस्टम को, पर्टिकुलरली हायर एजुकेशन सिस्टम को रिफॉर्म करना चाहता है, तो ये जो बदलाव है ना, ये जो फ्रीडम है, ये सभी प्लेयर्स को मिलने चाहिए, डोमेस्टिक प्लेयर्स को भी मिलने चाहिए और फॉरेन प्लेयर्स को भी मिलने चाहिए। इन दोनों के बीच में कंपटीशन होगी तो it will be beneficial for the student, for the sector. Parliamentary standing committee ने भी यही कहा है और बहुत सारी पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी ने ये बताया है कि यूजीसी और दूसरे रेगुलेटर्स जो हैं वो अपने अप्रोच में थोड़े ओवर बेयरिंग है, यानी कि थोड़ी ज़्यादा चीज़ों के रिस्ट्रिक्शंस हैं, थोड़ी ज़्यादा ब्यूरोक्रेसी, रेड टेपिज्म जो है वो यहाँ पर देखने को मिल रहा है। और हमारा देश जो है यंगस्टर्स से भरा हुआ देश है, एजुकेशन की डिमांड जो है वो बढ़ती जा रही है, खास करके क्वालिटी हायर एजुकेशन जो है उसकी डिमांड और सप्लाई में एक बहुत बड़ा गैप है। और ये गैप जो है वो अगर फ्रीडम दिया गया, थोड़ा कस्टमाइजेशन की परमिशन दी गई, तो ये गैप जो है वो फुलफिल हो सकता है, ये गैप जो है वो कम हो सकता है। और फॉरेन प्लेयर्स आएंगे तो उसका भी हमें एक अनुभव मिलेगा, फ़ायदा मिलेगा, राइट। कुछ यूनिवर्सिटीज़ हैं 300-400 सालों से ऑपरेट कर रही है, 500 सालों से ऑपरेट कर रही हैं, तो उनका जो ये अनुभव है, तो ये अनुभव जो है उसका निचोड़, उसका जो रस है वो इंडियन जब फॉरेन यूनिवर्सिटीज़ इंडियन ब्रांचेस खोलेगी तो उसका एक रस जो है, उसका एक काम करने का तरीका जो है वो भी हमें सीखने को मिलेगा। सो फ्रीडम दोनों के लिए इम्पोर्टेंट है, दोनों को छूट छाट देने की ज़रूरत है। Right, so that's basically everything as far as this three articles are concerned. अब मैं आपको बता रहा हूँ फाइनेंशियल न्यूज़ analysis और जो Current Affairs का लेक्चर था जिसमें हम न्यूज़ डिस्कस करते हैं, उन दोनों के बारे में ध्यान से सुनिएगा। और आज की डेट याद रखिएगा, फर्स्ट सितंबर 2022, राइट। अब बहुत सारे स्टूडेंट्स जब कमेंट सेक्शन में लिखेंगे इन दोनों के बारे में, तो आप भी रेगुलर स्टूडेंट्स जो हैं आप कह सकते हैं कि सर ने फर्स्ट सितंबर 2022 वाला जो लेक्चर है उसकी 23 मिनट से जो बातें बताई हैं तो उनको आप देख लीजिए, आपको पता चल जाएगा कि what's going on with F N A and C A. दोस्तों, बहुत विचार विमर्श के बाद एक लंबे समय से मैं सोच रहा था, in fact I was you know दो महीने से मैं सोच रहा था इसके बारे में। इस दो महीने पहले ये विचार जो हैं वो मेरे दिमाग में आना स्टार्ट हो गया, uh, लेकिन uh, फिर बीच में कुछ गैप्स आ गए थे because of health reasons and things. लेकिन पिछले एक महीने का जब मैंने देखा, मीन्स मैंने डिसाइड किया था कि I will see कि अगर ये चलता है तो चलाएंगे, वरना फिर इसको कंटिन्यू नहीं करेंगे। तो फाइनेंशियल न्यूज़ analysis का जो वीडियो है वो आज से Curiously Education पर नहीं आएगा, इसको मैंने बंद कर दिया है। ये मेरा डिसीजन रहा है, राइट। और इसके पीछे मेन रीज़न ये है कि ये सस्टेनेबल सीरीज़ नहीं है। इसको बनाने के लिए जो मेहनत लगती है, राइट, उसको जब हम व्यूज़ के साथ कैलकुलेट करते हैं तो इट इंडिकेट्स के इसका कोई इतना ख़ास फ़ायदा नहीं है। कुछ स्टूडेंट्स हैं, आई एम नॉट सेइंग कि किसी को फ़ायदा नहीं है, आई एम श्योर आप में से कुछ स्टूडेंट्स होंगे जिनको ये सुनकर बहुत दुख हुआ होगा कि ये सीरीज़ बंद हो गई। लेकिन दोस्तों, यू हैव टू अंडरस्टैंड कि अगर कोई सीरीज़ सस्टेनेबल ना हो, राइट, तो फिर उसको चलाने का कोई मतलब नहीं है। उस फाइनेंशियल न्यूज़ analysis के वीडियो को बनाने में जितना वक्त लगता है उतने ही वक्त में मैं कोई दूसरा टॉपिक कवर कर सकता हूँ, right. Same thing goes with current affairs. मैंने एक ट्राई की न्यूज़ के लिए, लेकिन मुझे लगता है कि आप लोग इतने मैच्योर हैं और आप लोग इतने यूज टू हैं इतने सालों से न्यूज़ से, तो न्यूज़ पढ़ना जो है ना वो आपकी डिफ़िकल्टी नहीं है। मुझे बहुत ही वो भी होता है, टू बी ऑनेस्ट, मैंने कुछ चैनल्स देखी हैं, तो कुछ ऐसी चैनल्स हैं जो हिंदू न्यूज़पेपर को अपनी स्क्रीन पर दिखाते हैं और you know वो न्यूज़ आइटम डिस्कस करते हैं, और uh, ऐसे वीडियोस के व्यूज़ आप देखेंगे देन यू विल फाइंड के उनके पचास हज़ार व्यूज़ हैं, किसी के चालीस हज़ार हैं। मैं नाम नहीं लेना चाहूँगा, लेकिन एक एक चैनल है जिनको इतने ही कुछ पचास हज़ार व्यूज़ मिल रहे हैं हर रोज़, और एक साल पहले उनके जो चैनल के ऑनर हैं, फैकल्टी हैं, फैकल्टी भी हैं और ओनर भी हैं, जस्ट लाइक मी, राइट, कि उन्होंने ही अपनी चैनल की शुरुआत की और उनके व्यूज़ काफ़ी अच्छे आ रहे हैं। इतने व्यूज़ आ रहे हैं कि लेट मी टेल यू, उनको कहीं पर भी नौकरी करने की ज़रूरत नहीं है। एक अच्छी खासी सिक्स डिजिट में, राइट, सिक्स डिजिट का मतलब समझते हैं ना, कम से कम वो बंदा जो है वो एक लाख रुपए कमा रहा होगा just from this Hindu analysis. कितने? एक लाख रुपए। But what we find there, news. ज्यादातर फोकस जो है वो न्यूज पर होता है कि पेज नंबर वन में ये है, पेज नंबर सिक्स में ये है, एक्सेट्रा। चलो, बहुत सारे स्टूडेंट्स होंगे ऐसे जो इस प्रकार से न्यूज़ पढ़ते होंगे, but I I I know, मुझे पता है साइकोलॉजी के बारे में, स्टूडेंट साइकोलॉजी के, उसमें से ज़्यादातर स्टूडेंट्स जो है ना वो सिर्फ ये देख लेते हैं कि सर ने क्या क्या बोला, क्या क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट्स किए, दैट्स इट. फिर बहुत कम ऐसे स्टूडेंट होंगे जो एक्चुअली में न्यूज़पेपर खोलकर वो आइटम को पढ़ेंगे, क्योंकि मुझे लगता है कि जो जो न्यूज़ है ना, न्यूज़, ये न्यूज़ मीन्स न्यूज़ के लिए हम नहीं हैं। You know, we are here for for a next level thing कि Editorials और आर्टिकल्स को आइडेंटिफाई करना कौन सा इंपॉर्टेंट है और उनको एक्सप्लेन करना, उनको ट्रांसलेट करने की जॉब जो है ना वो नहीं है। ट्रांसलेट इट्स लाइक मीन्स उसमें व्यूज व्यूज आ जाएंगे लेकिन एग्जामिनेशन क्रैक नहीं होगी। जो बना रहा है उसका फायदा हो रहा है, वो लाखों में पैसे भी कमा रहा है हर महीने, लेकिन जो हर रोज थर्टी फोर्टी मिनट्स उसको सुन रहा है ये आशा के साथ कि वो एग्जाम क्लियर कर लेगा, ऐसा नहीं होगा। क्योंकि लेवल जो है वो सिर्फ अभी न्यूज़ लेवल पर, मीन्स आप न्यूज़ ही पढ़ रहे हैं, आप न्यूज़ भी खुद नहीं पढ़ सकते। दैट मीन्स ऐसा नहीं है कि आपके अंदर खामी है, अभी आपका वो लेवल नहीं है। धीरे धीरे आपको प्रैक्टिस से न्यूज़ पढ़ना स्टार्ट कर देना चाहिए। तो this is the thing. But anyway, अब फिर से एफ एन ए के पर आता है, आते हैं तो देखिए इसके व्यूज़ जो हैं वो हंड्रेड को भी क्रॉस नहीं करते थे, हंड्रेड व्यूज़ पर डे भी नहीं आते थे, तो इसका कोई मतलब नहीं है, राइट, इसको देखने का। दैट मीन्स कि कुछ लोगों को पसंद आ रही है ये सीरीज, लेकिन उतनी शेयर नहीं हो रही है। इट्स नॉट दैट इंस्पायरिंग कि लोग इसके बारे में बात करें और दूसरे लोगों को हर रोज़ शेयर करें और इनकरेज करें, अपने uh, दोस्तों को कॉल करके कहें कि देखिए एक बहुत ही मस्त सीरीज आ रही है फाइनेंशियल न्यूज़ analysis, बहुत मज़ा आएगा तुझे, तेरे इकोनॉमी या फिर इसमें पता नहीं चल रहा था तुझे, कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं थे, दस पंद्रह मिनट का वीडियो है, इसको देखना सुनना ज़रूर, ठीक है भाई।
ऐसा जब होने लगे दैट मीन्स कि अब वो चीज़ जो है वो इम्पैक्ट क्रिएट कर रही है, you know what I mean. तो एफ एन ए का ऐसा नहीं था, and same thing goes with Current Affairs, right. ये न्यूज़ इंपॉर्टेंट न्यूज़, मैंने सोचा कि मोस्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ जो है वो आपके हाथ से ना चले जाए, लेकिन टू बी ऑनेस्ट मैं एक्सपेक्ट भी नहीं कर रहा था कि एक महीने के अंदर ये हज़ारों व्यूज़ लेकर आए, लेकिन सस्टेनेबल ना होने की वजह से मैंने ये बंद कर दिया है, राइट। तो अब ये दोनों सीरीज जो है वो स्टार्ट नहीं होगी। अब ऐसा नहीं है कि मुझे पंद्रह बीस पंद्रह बीस कमेंट्स आएगी, ईमेल्स आएंगे तो फिर मैं इसको फिर से स्टार्ट कर दूंगा, नो। जहां तक मैंने डिसाइड किया है ट्वेंटी ट्वेंटी टू में ये तीन चार महीने जो हैं, अब सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, ये चार महीने अब ये वीडियोस तो आएंगे ही नहीं। अब उस टाइम पर देखेंगे, रिव्यू करेंगे कि चैनल कहाँ पर हैं, तो उसके आधार पर फिर डिसाइड करेंगे, लेकिन चार महीने के लिए तो ये डेफिनेटली नहीं आएंगे ये दोनों videos. And again I would like to request all of you कि अगर आपको ये एडिटोरियल एंड आर्टिकल analysis की सीरीज जेन्युइनली पसंद आ रही है तो इसको शेयर करने में मेरी मदद कीजिए, राइट, चैनल की मदद कीजिए, ब्रांड एम्बेसडर्स बनिए इस वीडियो के। अगर आपको पसंद आ रहे हैं तो I can not force you, see I am not forcing you, means मुझे कोई चीज़ पसंद है एंड I know कि इससे मेरा फ़ायदा हो रहा है और दूसरे स्टूडेंट्स का भी होगा, दूसरे लोगों का भी होगा, राइट, तो I will take that stand, मैं शेयर करूंगा। और ऐसा नहीं एक बार शेयर कर दिया, I will take follow up as well कि वो मैंने वीडियो आपको शेयर किया था वो देखा क्या आपने, तो मैंने नहीं देखा, प्लीज़ आप देखिए उसको। और ऐसा नहीं कि एक बार देखिए, आप एक हफ्ते तक देखिए इसको और फिर आप देखिएगा कि आपके अंदर क्या चेंज आएगा, कितनी सारी चीज़ों के बारे में कितनी सारी गहराई से आपको चीज़ें समझ में आएंगी। इस प्रकार की शेयरिंग की बात कर रहा हूँ, ऐसा नहीं कि सिर्फ व्हाट्सएप पर डाल दिया, वो सारी चीज़ें भी हैं, लेकिन but anyway means this is the thing, right. इससे और ज़्यादा मैं कहूँगा तो ऐसा लगेगा कि सर हमें <laughs> कोल्ड कॉलिंग करवा रहे हैं। कोल्ड कॉलिंग यानी कि जो सेल्समैन आते हैं ना, कहते हैं, दरवाज़ा खटकाते हैं और कहते हैं कि आपको ये चाहिए, हम कहते हैं नहीं भैया नहीं चाहिए, और फिर वो चले जाते हैं। तो इस प्रकार की चीज़ें करवाने के बारे में नहीं कह रहा हूँ, but if you genuinely like this series then share it, क्योंकि ये भी to be honest I am being very frank, ये भी सस्टेनेबल नहीं है, लेकिन क्योंकि ये ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म, ये एक ऐसा वीडियो है, एक ऐसी सीरीज है जो मेरे दिल के बहुत करीब है, उसको बंद करने के बारे में मैं मीन्स मैंने सोचा नहीं, ऐसा नहीं है कि मैं सोच रहा हूँ, but I I can not dream ऐसा कि कितनी भी चैनल आगे क्यों ना बढ़ जाए, I don't think so कि ये सीरीज जो है उसको मैं छोड़ पाऊंगा। I don't know, मुझे पता नहीं है, I don't know, लेकिन ये सस्टेनेबल नहीं है। I really really want you guys to make it sustainable, right. इसको शेयर कीजिए, नए स्टूडेंट्स के साथ कीजिए, right. So that's everything.
So that's the end of FNA, Financial News Analysis, and that's the end of Current Affairs series. But this will continue, editorial and articles analysis वाली सीरीज जो है वो फॉर श्योर चलती रहेगी, राइट, इसमें कोई डाउट नहीं है। एंड होपफुली ये एक्सपांड भी होगी और सस्टेनेबल भी होगी। बाकी सारी चीज़ें ऊपर वाले पर डिपेंड है। Thank you very much, God bless you all, जय हिंद।